नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET@1 पे। मैं हूं अमृता और आज इस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वह है fungi Rhizopus. इसके पहले यानी कि प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी पार्ट वन वीडियो, यानी कि जहां पर हमने देखा था माइसीलियम स्ट्रक्चर ऑफ Rhizopus के बारे में। और आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं यानी कि पार्ट टू में हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है लाइफ साइकिल ऑफ Rhizopus. तो आज हम देखेंगे कई टाइप्स की रिप्रोडक्शन Rhizopus के अंदर। और पार्ट वन में जो हमने पढ़ा था वो आप सभी के लिए जानना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप माइसीलियम के स्ट्रक्चर को नहीं समझते तब तक लाइफ लाइफ साइकिल जो है आपके लिए थोड़ी सी टिपिकल होती है। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा प्रीवियस वीडियो, ताकि आप पहले स्ट्रक्चर समझे तो ही लाइफ साइकिल आपको ईजिली समझ आएगी। ठीक है, और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक जनरल इन्फॉर्मेशन आप सभी कैंडिडेट्स के लिए कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारा चैनल देख रहे हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है और अगर आप हमारे साथ मिलकर डेली और अकॉर्डिंग टू सिलेबस प्रिपेयर करना चाहते हैं TGT BIOLOGY के साथ में, तो ज़रूर जुड़े और ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel TARGET@1। और अगर आप डेली PDF और स्टडी मटेरियल लेना चाहते हैं तो ज़रूर जुड़े हमारे telegram channel के साथ में जो है टारगेट TGT/PGT biology, जहां पर आपको कई सारे क्वेश्चंस और PDF और स्टडी मटेरियल डेली मिलते हैं। तो चलिए, ये तो थी जनरल इन्फॉर्मेशन आप सभी कैंडिडेट्स के लिए। चलिए अब बात करते हैं आज की वीडियो की, यानी कि आज के इम्पोर्टेंट टॉपिक यानी कि fungi Rhizopus की लाइफ साइकिल के बारे में। तो आज हम बात करने वाले हैं लाइफ साइकिल ऑफ Rhizopus. तो सबसे पहली स्लाइड जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो यहाँ पर यानी कि Rhizopus में जो, जो प्रोसेस होते हैं रिप्रोडक्शन के वो तीन होते हैं, यानी तीन प्रोसेस से यहाँ पे जो Rhizopus है वो रिप्रोड्यूस करता है, यानी कि अपनी एक और कार्बन कॉपी बनाता है। पहला है प्रोसेस वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, दूसरा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और जो लास्ट है वो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। चलिए पहले बात करते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में। तो टर्म वेजिटेटिव मीन्स होता है जो माइसीलियम है उसी के जो सेक्शन है उसी से एक और उसका कार्बन कॉपी बनाना, यही जो प्रोसेस है ये कहलाता है, या जो टर्म है वो कहलाता है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, यानी कि वेजिटेटिव माइसीलियम से ही एक और यंग वंस प्रोड्यूस करना। ठीक है, तो वेजिटेटिव वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन यहाँ पे बहुत इजी है। फ्रेगमेंटेशन के द्वारा यहाँ पे जो रिप्रोडक्शन है वो होती है। फ्रेगमेंटेशन मीन्स जो हाइफा है या जो माइसीलियम है Rhizopus का, जब ये छोटे छोटे पार्ट्स में किसी वजह से कट जाता है या टूट जाता है तो ये जब फ्रैगमेंट है, ठीक है, आगे चल के जब इनको फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो एक कंप्लीट माइसीलियम के रूप में डेवलप हो जाते हैं। तो यही जो है रिप्रोडक्शन ये कहलाता है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। तो I hope this is clear to you. जितने भी गाइज फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस होता है, चाहे आपका म्यूकर हो, Rhizopus हो, ठीक है, या कोई भी अदर fungi हो, सबके अंदर जो फ्रेगमेंटेशन प्रोसेस है वो लगभग सेम ही होता है, ठीक है, इसलिए आपको थोड़ा सा भी यहाँ पर डिफिकल्टी फील करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखते हैं। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है यहाँ पर, यानी कि Rhizopus के केस में वो तीन टाइप से होती है। पहला बाई स्पोरेंजियोस्पोर, जो कि जिसे एप्लानोस्पोर्स के नाम से भी जाना जाता है, और दूसरा है बाई क्लेमाइडोस्पोर्स, और जो लास्ट रिप्रोडक्शन है उसके बारे में हम लास्ट में चल के बात करेंगे। तो सबसे पहले रिप्रोडक्शन के बारे में यहाँ पे बात करते हैं कि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जो पहला पार्ट है या पहला टाइप है जिसमें फॉर्मेशन ऑफ स्पोरेंजियोस्पोर्स के द्वारा होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे स्पोरेंजियोस्पोर या फिर एक और टर्म इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं एप्लानोस्पोर। इसमें क्या होता है गाइस कि बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, ठीक है, इसमें थोड़ा आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आपने म्यूकर का स्ट्रक्चर पढ़ा था और वहाँ पे लाइफ साइकिल देखी थी, यहाँ पे भी बिल्कुल वही है। यहाँ पे क्या होता है कि चलिए इमेज की सहायता से समझते हैं, वो आपके लिए ज़्यादा ईजियर होगा। आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं इमेज नंबर वन, यानी कि इमेज नंबर ए में जो आप देख रहे हैं ये क्या है, इमेज नंबर ए। इसमें आप देख सकते हैं पूरा जो माइसीलियम का स्ट्रक्चर है इजीली, ठीक है, सॉरी, ये जो है पूरा माइसीलियम का स्ट्रक्चर है Rhizopus का। तो यहाँ से स्टार्ट होता है asexual reproduction by by aplanospore और बाई स्पोरेंजियोस्पोर्स। ये जो स्पोर्स आप देख रहे हैं टिप पे, ठीक है, ये भी मैच्योर्ड नहीं है, लेकिन जब uh, इनके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइम आता है तो ये जो आप देख रहे हैं सेक्शन, ये बढ़ना या बल्ज आउट होना शुरू कर देता है साइज में। धीरे धीरे ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और इसके अंदर जो है दो लेयर्स बन जाती हैं, सेप्टा बन जाता है, यानी कि एक वॉल बन जाती है और इस टाइप का कुछ स्ट्रक्चर बन जाता है। तो ये जो इंटरनल स्ट्रक्चर है उसे कॉल्यूमेला कहा जाता है और ये जो ऊपर का स्ट्रक्चर है इसे स्पोरेंजियोस्पोर कहा जाता है या स्पोरेंजियम कहा जाता है, जिसके अंदर गैमेट फॉर्मेशन होती है, ठीक है। और बेसिकली जो कोई भी है, चाहे म्यूकर हो या Rhizopus हो, यही जो होता है स्पोरेंजियोस्पोर, यही रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है किसी भी माइसीलियम का, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है कि ये जो कॉल्यूमेला की वॉल है, ये सॉरी, ये जो कॉल्यूमेला की ये जो वॉल है, धीरे धीरे ये प्रेशर डालती है, जैसे जैसे साइज बढ़ता है ये प्रेशर डालती है स्पोरेंजियोस्पोर की तरफ, ठीक है।
तो ये जब वॉल बन जाती है तो इसके अंदर एक वैक्यूल्स रहते हैं और जो यहाँ नंबर ऑफ न्यूक्लियस हैं वो बहुत ही कम रहते हैं, ठीक है। और ये जो अपर पोर्शन है यानी कि जो स्पोरेंजियोस्पोर है इसके अंदर न्यूक्लियस का अमाउंट बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पे स्पोर बनना होता है इसलिए यहाँ पे न्यूक्लियस का अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं कि कॉलुमेला के अंदर और स्पोरेंजियोस्पोर्स के अंदर दोनों में नंबर ऑफ न्यूक्लियस किसके अंदर ज़्यादा हो, ज़्यादा होता है, तो वो होता है स्पोरेंजियोस्पोर्स के अंदर, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है गैमेट फॉर्मेशन होती है, सॉरी यहाँ पे क्या होता है, यहीं पे रिप्रोडक्शन स्टार्ट होती है, ठीक है, और यहीं से वेजिटेटिव जो रिप्रोडक्शन है वो, जो प्रोसेस है वो आगे बढ़ता है। तो जब बहुत ज़्यादा प्रेशर कॉलुमेला जो है स्पोरेंजियल, स्पोरेंजियल वॉल के ऊपर एग्जर्ट करता है तो ये वॉल जो है वो फट जाती है, ठीक है। और ये जो स्पोर्स हैं जो है मैच्योर्ड, जो ये आप यहाँ पे मैच्योर्ड स्पोर्स देख रहे हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये जब मैच्योर्ड स्पोर्स हो जाते हैं तो बीच की ये जो कॉलुमेला की वॉल है वो फट जाती है, ठीक है, इसमें मिल जाती है। और मिलने के बाद क्या होता है, ये फट जाता है ऊपर का लेयर, ठीक है। और ये जब ऊपर की लेयर जब पूरे तरीके से फट जाती है तो जो स्पोर्स हैं वो नीचे हवा में आ जाते हैं। अब ये जहाँ पे भी स्पोर्स गिरते हैं वहाँ पे एक न्यू यंग माइसीलियम डेवलप कर जाता है, ठीक है। तो यही होता है asexual reproduction with the help of sporangiospores, ठीक है। I hope this is clear to you. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है reproduction by formation of chlamydospores. Sorry, देखिए इसमें क्या होता है कि जो माइसीलियम होता है, ये जो हाइफे होता है Rhizopus का, क्योंकि सीनोसेटिक होता है और यहाँ पे नंबर ऑफ न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, मल्टी न्यूक्लिएटेड यहाँ पे दिखाई देता है हाइफे। जब, जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का का टाइम आता है तो ये जो हाइफा होता है गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये जो हाइफा है इनके बीच में सेप्टा बन जाता है, यानी कि वॉल बन जाती है। और कुछ जो, जो कुछ सेप्टेट नोड्स होते हैं उनके ऊपर मोटी सी थिक सी लेयर जमा हो जाती है, ठीक है। और कुछ समय के बाद क्या होता है, ये जो हाइफे हैं ये अलग से हो, ये अलग हो जाते हैं, यानी कि डिटैच हो जाते हैं, और यही चल के आगे एक नया जो माइसीलियम है उसे तैयार करते हैं। तो यही जो प्रोसेस होता है यही होता है asexual reproduction by the help of chlamydospores, ठीक है। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि कोई भी माइसीलियम होता है वो तब तक जनरेट नहीं करता जब तक कि फेवरेबल कंडीशन नहीं आती, यानी कि उसे प्रॉपर न्यूट्रिशन मॉइस्चर नहीं मिलता है तब तक ये जो है माइसीलियम डेवलप नहीं होता, ठीक है। ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
चलिए अब बात करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। ये सबसे ज़्यादा इजी प्रोसेस है, ठीक है, क्योंकि अभी हमने देखा सेक्सुअल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में देखा। अब ये जो पोर्शन आ रहा है that is sexual reproduction. तो यहाँ पे कैसे होता है, जब हम म्यूकोर की लाइफ साइकिल पढ़ रहे थे तो हमने वहाँ पे एक टर्म देखा था। क्या टर्म था वो? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम में गैमिटेंजियल कॉपुलेशन या कॉन्जुगेशन। तो वही वही जो प्रोसेस है वो यहाँ पे भी रिपीट होता है। कैसे? यहाँ पे क्या होता है कि दो ऑपोजिट हाइफे होते हैं, तो उन्हें हम एक टर्म देते हैं हेटेरोथैलिक, ठीक है। चलिए इमेज के हेल्प हेल्प से समझते हैं। ये जो आप अपनी स्क्रीन पे इमेज देख रहे हैं, ये जो ऑपोजिट हाइफे हैं, एक को पॉजिटिव बोला जाता है और एक को नेगेटिव, ठीक है। तो यही पॉजिटिव और नेगेटिव जो थैलस है या माइसीलियम है, ये एक बल्ज सा, एक बल्ब टाइप का स्ट्रक्चर अपनी माइसीलियम से दूसरे माइसीलियम के साथ में इंगेज कराते हैं, ठीक है। और इस इंगेज के बाद क्या होता है कि दोनों का जो टिप है या एक्सियल पोर्शन है वो एक दूसरे के साथ मिक्स होता है और एक टर्म या एक स्ट्रक्चर बनाता है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं इमेज नंबर बी में, इसे कहा जाता है आइसोगैमिटेंजिया, ठीक है। और आइसोगैमिटेंजिया के अंदर कई सारे सेल ऑर्गेनेल होते हैं, न्यूक्लियस होता है और ये आपस में मिक्स करते हैं, ठीक है, ऑपोजिट ऑपोजिट स्ट्रेन के हाइफे। और तब ये जो टर्म कहलाता है वो कहलाता है कॉपुलेटिंग गैमिटेंजिया, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। अच्छा, जब ये प्रोसेस और ज़्यादा आगे बढ़ता है तो ये प्रोसेस मूव करता है फ्रॉम सी टू डी। जब ये दोनों हाइफे आपस में कॉन्जुगेट करते हैं तो बीच में एक सर्कुलर सा बल्ज आउट सा स्ट्रक्चर बनता है, that is termed as zygospore. और यही जाइगोस्पोर होता है जाइगो, आगे चल करके जाइगोस्पोर यही एक बड़े माइसीलियम के रूप में डेवलप होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो जाइगोस्पोर बन गया, इसके अंदर दोनों न्यूक्लियस यानी कि ऑपोजिट स्ट्रेन के जो न्यूक्लियस हैं वो आपस में यहाँ पे अटैच हुए और एक यहाँ पे जाइगोट बना। जाइगोट कैसा होता है? यहाँ पे टू एन टाइप होता है, ठीक है। यही टू एन टाइप जाइगोट अपने ऊपर एक काफ़ी थिक सी ऑर्नामेंटेड वॉल जमा कर लेता है, यानी काफ़ी मोटी सी ऑर्नामेंटेड वॉल एक अपने किनारे, अपने जाइगोस्पोर के किनारे एक मोटी सी वॉल डेवलप कर लेता है। और ये वॉल तभी ख़त्म होती है जब फेवरेबल कंडीशन आ जाती है, वरना ये डॉर्मेंट कंडीशन में रहता है। डॉर्मेंट क्या होता है वर्ड हम ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो उन जो टर्म हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं गाइज, वो बार बार रिपीट करने का मतलब होता है वेस्टेज ऑफ टाइम, और ना आपके पास टाइम है या कोई भी प्रिपेयर करने वाले स्टूडेंट के पास टाइम बिल्कुल कम है, इसलिए इन चीज़ों को हम बार बार स्किप करते हैं। तो वैसे ये जो है जाइगोस्पोर ये डॉर्मेंट कंडीशन में रहता है, लेकिन जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आती है ये जो वॉल है थिक वॉल, ये सॉफ्ट हो जाती है और फट जाती है, और इन्हीं के अंदर से जर्मिनेटिंग जाइगोस्पोर निकलता है और आगे चलकर ये एक कंप्लीट माइसीलियम के रूप में डेवलप करता है, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस था that is called, that is termed as gametangial conjugation और कॉपुलेशन, ठीक है।
तो गाइस यहीं पे ख़त्म होती है हमारी आज की वीडियो। आई होप आपने इंजॉय करा होगा और काफ़ी सारी नॉलेज यहाँ से गेन करी होगी। और इससे रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चन देखने हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है, तो आप हमारे telegram channel के साथ में ज़रूर जुड़ें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। चलिए मिलते हैं कुछ और fungi की स्पीशीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।